हेलो दोस्तों, कैसे हो? मैं हूं अश्विन और स्वागत है आप सबका Hindi Chess Videos में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में आपको Grob Opening के ऊपर एक गेम दिखाऊंगा जो कि खेली गई थी ब्लड गुड वर्सेस पोथ के बीच में 1972 में। और मुझे इस ओपनिंग पे वीडियो बनाने का काफ़ी दिनों से लोग बोल रहे हैं और बेसिकली ये गेम मैंने चूज़ की क्यों, वैसे ये गेम जो है वो दो ग्रैंड मास्टरों के बीच में खेली गई नहीं है, बट ये जो गेम है दोस्तों वो क्लियरली शो करती है कि वाइट जो है उसको Grob Opening में जी फोर पॉन खेलने के बाद किस तरह से कहाँ पे अटैक करना है। सो इसीलिए मैंने गेम जो है वो चूज़ की है। और यहाँ पे वाइट ने खेला pawn to G four, black ने खेला पॉन टू डी फाइव और अब बिशप टू जी टू। तो दोस्तों यहाँ पे bishop capture on G four. Of course अगर आप bishop capture on G four नहीं खेलते हो तो फिर कोई पॉइंट नहीं है, क्योंकि वाइट जो है नेक्स्ट मूव में पॉन एच थ्री खेलेगा, नाइट एफ थ्री और castle and game is on. So यहाँ पे bishop capture on G four खेला गया। अब जो है दोस्तों मैं आपको दिखाता हूँ कि वाइट का अटैकिंग आइडियाज़ क्या है। जैसे बिशप मूव होता है जी फोर पे, जो बी सेवन पॉन है वो वीक हो जाता है और वाइट उस पर इमीडिएटली प्रेशर बनाता है, उस पर अटैक करने की ट्राई करता है, पॉन टू सी फोर। और अब यहाँ पे अगर पॉन कैप्चर पॉन आता है then simply bishop capture on B seven और जो वाइट है उसकी पोजीशन ऑफकोर्स अच्छी हो जाएगी। बट यहाँ पे जो ब्लैक है वो ट्राई कर सकता है this knight to D seven, और अगर आप चाहो तो रुक मार सकते हो, अगर रुक नहीं मारना है तो सिंपली बिशप रिट्रीट कर लो या फिर पॉन एच थ्री खेलो, and it is possible. But actually game में सी फोर के बाद सी सिक्स खेला गया और दोस्तों बिगिनर या प्री इंटरमीडिएट लेवल पे काफ़ी कॉमन दिखा जाता है कि आप उसी पॉन को सपोर्ट कर रहे हो। और अब आया दोस्तों queen to B three. Again देखिए बी सेवन पॉन पे ही लगातार अटैक जो है वो वाइट बना रहा है, और जबकि डी फाइव पॉन है वो भी वीक हो चुका है क्योंकि डी फाइव पे इमीडिएटली अटैक बनता हुआ। सो यहाँ पे खेला गया टू सी सेवन और अब दोस्तों pawn capture on D five, pawn capture on D five और अब क्वीन या bishop capture on D five कुछ भी पॉसिबल नहीं है क्योंकि जो हमारा बिशप है ऑन सी वन वो हैंगिंग है। सो इसीलिए knight to C three. Of course आप अपना पीस डेवलप कर रहे हो, अगेन डी फाइव पे अटैक कर रहे हो। और यहाँ पे दोस्तों अगर पॉन टू ई सिक्स कोई खेलता है तो सबसे बड़ी मिस्टेक होगी, और इनफैक्ट ऐसा हो सकता है कि काफ़ी लोग ये पॉन टू ई सिक्स खेले और सोच रहे हैं कि अब जो पॉन है वो मेरा डी फाइव पे वो भी सेव हो गया, बी सेवन वाला पॉन है उस पर अटैक भी नहीं है, बट ये मिस्टेक है दोस्तों। यहाँ पे आता है क्वीन एफ फोर चेक और बिशप चला जाएगा जो जी फोर पे है वो, सो वो हो नहीं सकता। For example knight C six and then simply queen capture G four और यहाँ पे वाइट जो है विनिंग है। सो नाइट सी थ्री के बाद एक्चुअली इस गेम में क्या हुआ, टू डी फोर ट्राई किया गया और दोस्तों ये तो साफ दिख रहा है ये मिस्टेक है। यहाँ पे नाइट सी सिक्स जो है वो बेटर ट्राई होती है, लेकिन उसमें भी नाइट कैप्चर और डी फाइव, और यहाँ पे जो वाइट का अटैक है वो ऑन गोइंग है और जो गेम है वो ऑन है। ऑफकोर्स यहाँ पे तीनों रिजल्ट पॉसिबल है, मैं ऐसा नहीं बोल रहा हूँ कि white is winning, but this is how आप Grob Attack खेल सकते हो जहाँ पे आपको काउंटर अटैक कहाँ करना है वो मैं इस वीडियो में बता रहा हूँ। So knight C three pawn to D four और यहाँ पे आप queen capture on B seven भी खेल सकते हो, bishop capture on B seven भी खेल सकते हो, बोथ आर विनिंग. बट जब आप विनिंग हो रहे हो तो ओपोनेंट को कोई काउंटर अटैक किया दे, for example pawn capture on C three ऐसा कुछ। सो यहाँ पे खेला गया नाइट टू बी फाइव और एट फर्स्ट ग्लांस ऐसा लग रहा है कि अब सिंपली जो है ब्लैक अपनी क्वीन मूव कर लेगा और बी सेवन पोन को प्रोटेक्ट करेगा और तो हमें बी सेवन पोन मिलेगा कैसे। तो दोस्तों यहाँ पे एक्चुअली खेला गया क्वीन टू बी सिक्स और यहाँ पे आप कुछ भी खेलो, क्वीन बी सिक्स खेलो, क्वीन डी सेवन खेलो या क्वीन डी एट, कुछ भी खेलो, मेरी जो नेक्स्ट मूव है उसमें कोई चेंज नहीं होगा, वो है bishop capture on B seven. For example queen B six खेला गया और अब बिशप कैप्चर बी सेवन। और पॉइंट है कि रुक जो है वो तो जा ही रहा है। ऑफकोर्स आप क्वीन कैप्चर बी सेवन खेल सकते हो जो कि गेम में हुआ। उसके बाद आया दोस्तों knight to D six check और of course pawn capture D six four से, अदरवाइज वैसे भी क्वीन जा रही है। So pawn capture D six और क्वीन कैप्चर बी सेवन। और इस पोजीशन में दोस्तों ब्लैक ने रिजाइन कर दिया क्योंकि क्वीन तो चली गई, ऊपर से रुक भी जा रहा है। सो बेसिकली ये वीडियो में यही बताना चाहता हूँ दोस्तों कि किस तरह से जो वाइट है वो Grob Attack में पोन जी फोर खेलने के बाद अटैक लॉन्च करता है, कहाँ कहाँ पे जो फोकल पॉइंट उसके हो सकते हैं जहाँ पे उसको अटैक करना है, वो है पोन ऑन डी फाइव और स्क्वायर ऑन डी फाइव और पोन ऑन बी सेवन और square on B seven. So I hope दोस्तों कि मेरा वीडियो जो है आपको काफ़ी पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक दीजिए और अपनी कमेंट में बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद, जय हिंद, बाय बाय।